जो अंत और प्रारंभ है, हर युग का वो आरंभ है, ब्रह्मांड जिसने है रचा, संसार जिसमें है बसा। ये कथा देवकी नंद की।
श्री युगल चरण कमलभ्यो नमः। श्री गुरुदेवाय नमः। श्रीमते निम्बार्काचार्य नमो। श्रीमद्हंस समारंभा सनकादिक मध्यमा अस्मदाचार्य पर्यन्ता वंदे गुरु परंपरा। जन्माद्यस्य यतोऽन्वयादितरतश् चार्थेषु विज्ञसुराट् तेने ब्रह्महृदायादिकवये मुह्यन्ति यत्सूरय। तेजो वारिमृदां यदा विनिमयो यत्र त्र सर्गो मृषा धाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहकं सत्यं परं धीमहि। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये।
नमस्ते भगवते कृष्णाय कुण्ठमेधसे राधाधर सुधा सिंधो नमो नित्यविहारिणे। राधां कृष्णस्वरूपां वै कृष्णं राधास्वरूपिणं कलात्मानं निकुञ्जस्थं गुरुरूपं सदा भजे। वंशी विभूषितकरा नवनीरदाभात् पीताम्बरादरुणबिम्बफलाधरोष्ठा पूर्णेन्दुसुन्दरमुखादरविन्दनेत्रा कृष्णात् परं किमपि तत्त्वमहं न जाने। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णो वंदे जगद्गुरुं। ध्यानमूलं गुरुमूर्ति पूजामूलं गुरुं पदं मंत्रमूलं गुरुं वाक्यं मोक्षमूलं गुरुं कृपा। ध्येयं सदा परभवग्नमभीष्टतोऽहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चिनुतं शरण्यं भृत्यार्तिहं प्रणतपालभवाब्धिपोतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दम्। राधा साध्यं साधनं यस्य राधा मन्त्रो राधा मन्त्रदात्री च राधा सर्वं राधा जीवनं यस्य राधा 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 वाचिकं तस्य शेषम्। श्री राधा मेरी स्वामिनी में राधे तेरो दास जन्म जन्म मोहि दीजियो श्री चरणन को वास। जय जय श्री राधा रमन, जय जय नवल किशोर, जय जय श्री प्रियकांत जू, जय जय माखन चोर। वर्षाने की राधिकानंद गाम के श्याम इनके चरणन में करूँ मैं कोटि कोटि परिणाम। कृष्णम नारायण वंदे कृष्ण वंदे व्रजप्रियम कृष्णम द्वैपायन वंदे कृष्ण वंदे वृदासुदम।
श्री धाम वृंदावन में आप सब बाहर से पधारे हुए अतिथि या कहूँ मेरे कन्हैया के परिवार के सभी सदस्यों का मैं हृदय से स्वागत करता हूँ। आप सबका मोस्ट welcome. जो अमेरिका और ये बाहर से आए उनका कोई स्वागत वागत नहीं है। आप लोग बस ऐसे ही समझ लो कि आ गए हो, आपका अपना घर है, सभी का अपना घर है। लेकिन क्योंकि ये जितने भी लोग यहाँ आए हुए हैं बाहर से, ये सब हमें भारत मिस नहीं होने देते अमेरिका में, इसलिए ये घर के विशेष और विशेष लोग हैं, तो ठीक। तो आइए, फिर भी आपका स्वागत है कन्हैया के इस पावन धाम में। यहाँ बैठे हुए सब वसुधैव कुटुंबकम, सब कन्हैया का परिवार है। आप चाहें तो मेरा भी स्वागत कर सकते हैं, एक ही बात है। मैं आपका स्वागत करूं, आप मेरा स्वागत करें, ऐसे ही चल जाए समय। आइए दोनों हाथ जोड़ेंगे। सर्वप्रथम विश्व शांति के लिए प्रार्थना करेंगे और फिर श्रीधाम वृंदावन में जो भागवत कथा का यह प्रथम दिवस है, मेरे और आपके लिए आनंद का समय है। इस आनंद के समय में सभी सम्मिलित होंगे। हे ईश्वर सब सुखी कोई न हो
हो हो दुखारी,
सब हो निरोग भगवान, धन धान्य के भंडारी, सब भद्र भाव देखे सदमार्ग के पथिको, दुखिया न कोई होवे सृष्टि में प्राण धारी। सुखी बसे संसार सब, दुखिया रहे न को। यह अभिलाषा हम सबकी भगवान पूरी हो। विद्या बुद्धि तेज बल सबके भीतर हो, दूध पूत धन धान से वंचित रहे न को।
श्री राधे हरि बोल।
आपकी भक्ति प्रेम से मन होवे भरपूर, राग द्वेष से चित्त मेरा को सौभाग्य दूर। मिले भरोसा आपका हमें सदा जगदीश, आशा तेरे नाम की बनी रहे मम्मी। आपकी भक्ति प्रेम से मन होवे भरपूर, राग द्वेष से चित्त मेरा को सौभाग्य दूर। मिले भरोसा आपका हमें सदा जगदीश, आशा तेरे नाम की बनी रहे मम्मी। पाप से हमें बचाइए करके दया दया, अपना भक्त बनाए के सबको
करो निहाल।
दिल में दया उदारता, मन में प्रेम अपार, हृदय में धीरज दीनता, हे मेरे करता। हाथ जोड़ विनती करूं सुनिए कृपा निधान, साधु संगत सुख दीजिए, दया धर्म का दान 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 दीजिए,
दीजिए दया धर्म का दान, दीजिए दया धर्म का दान, दीजिए दया धर्म का दान।
सर्वप्रथम मेरे परमाराध्य श्री युगल सरकार के चरणों में कोटि कोटि नमन, उनसे प्रार्थना वो अपनी व्यासपीठ ग्रहण करें। उनके उपरांत में परम श्रद्धेय श्री सदगुरुदेव भगवान के चरणों में कोटि कोटि नमन, उनसे प्रार्थना वो अपना आशीर्वाद हमें प्रदान करें। स्थान देवता, वासुदेवता, ग्रामीण देवता, नगर देवता श्री प्रियाकांत सरकार के चरणों में कोटि कोटि नमन, ये भी अपना स्थान ग्रहण करें। विद्युत समाज, सभी ब्राह्मण समाज, संत समाज, पधारे हुए सभी भक्तों के हृदय में उपस्थित मेरे सर्वेश्वर भगवान को कोटि कोटि नमन। आस्था चैनल के माध्यम से, यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो देश विदेश में श्रवण कर रहे हैं उन सबको मेरा प्यार भरा that's great. ये होते हैं जो पढ़े लिखे बच्चे होते, समझदार, उन्हें उन्हें अपनी क्लास के बारे में सब मालूम है, उन्हें पता है आज का चैप्टर क्या है। Thank you. आइए वृंदावन की पावन भूमि को प्रणाम करें, नमन करें। मैं कहता तो बार बार हूं, बार बार मैं आपसे कहता हूं, श्रीधाम वृंदावन की पावन पवित्र यह भूमि जहां आपको वास मिला है, एक दो दिन का नहीं, पूरे एक हफ्ते का, और वो भी जो विशेष कृपा पात्र हैं उनको दोनों उत्सव ठाकुर के साथ मनाने का सौभाग्य मिलता है, चाहे वो ब्रज का फाग हो, चाहे मेरे ठाकुर जी की वो जन्माष्टमी महोत्सव हो। ये अहेतु की कृपा है, जो भी इसमें सम्मिलित होते हैं। जिंदगी तो सबकी कटती है, ऐसा नहीं है कि किसी की कटती नहीं है, जिंदगी सबकी गुजरती है, लेकिन किसी की जिंदगी उसका बन के गुजरती है और किसी की जिंदगी उसके बिना गुजरती है। महत्वपूर्ण है उसके बन के गुजरे, उसके बन के। आप लोग कहने को सब कहते हैं दुनिया के बन के देख लिया, अब तेरे बने बने क्या आज तक? सिर्फ बोलना नहीं है, अब करना है। बार बार अगर उसके घर में आने का मौका मिल रहा है उसने, इसका मतलब है आपके लिए कृपा के दरवाजे खोले हुए हैं। आप बताइए ईमानदारी से, नालायक को आप अपने घर में बार बार आने देंगे? Think for a while, is it possible कि कोई बहुत नालायक इंसान हो और बार बार वो आपके घर में आके कुछ गलत करता हो, क्या आप उसे यहां आने देंगे अपने यहां? बोलिए, जवाब दीजिए।
तो लायक बनो जिससे वो मेरे लिए दरवाजे बंद न करे। मेरे जीवन के रहते रहते, मेरी आंखों के देखते देखते मैंने देखा है कि वृंदावन के दरवाजे कईयों के लिए बंद हो चुके हैं, वो अब नहीं आ पाते हैं। क्यों नहीं आ पाते हैं? शायद आपकी तरह वो लायक नहीं थे। लेकिन आप भी नालायक न बने, इसी के लिए भागवत की आवश्यकता हमारे जीवन में पड़ती है। कथा प्रारंभ करूं उससे पहले अपने हृदय को निर्मल करिए और वृंदावन की उस पावन भूमि पे जहां प्रिया प्रीतम नित्य विहार करते हैं, उस पावन भूमि को प्रणाम कीजिए और याद कीजिए श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे, श्री राधे गोपाल,
भज मन श्री राधे,
श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे, श्री राधे गोपाल।
श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे,
ओ श्री राधे श्याम राधे,
श्री राधे श्याम राधे,
ओ श्री राधे श्याम राधे,
श्री राधे श्याम राधे,
ओ राधे श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे, श्री राधे
गोपाल भज मन श्री राधे। श्री राधे हरि बोल,
प्यारे की जय हो।
जय हो। हरि बोल।
विहरत वृंदा विपिन रसीला,
विहरत वृंदा विपिन रसीले।
ओ बेहरत वृंदा विपिन रसीले।
विहरत वृंदा विपिन रसीले।
दो गलवैया डार भज मन श्री राधे। दो गलवैया
डार भज मन श्री राधे।
ओ श्री राधे श्याम राधे।
श्री राधे श्याम राधे।
ओ राधे
श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे। श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे। श्री राधे। हरि बोल।
यमुना किनारे धेनु चरावे। यमुना किनारे
धेनु चरावे।
ओ यमुना किनारे रे चरावे।
यमुना किनारे धेनु चरावे।
संग लिए
ग्वाल बाल भज मन श्री राधे राधे। संग लिए ग्वाल बाल भज मन श्री राधे।
ओ
श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे। श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे। श्री राधे।
मोर मुकुट पीतांबर सोहे,
मोर मुकुट पीतांबर सोहे,
मोर मुकुट पीतांबर सोहे,
मोर मुकुट पीतांबर सोहे।
गल बैजंती माल,
भज मन श्री राधे, गल बैजंती माल, भज मन श्री राधे।
हैं कैसे जिनकी इतनी बड़ाई हो रही है, आखिर वो हैं कैसे, कैसे दिखते हैं? श्याम सलोनी सावरी सूरत,
श्याम सलोनी सावरी सूरत,
ओ श्याम सलोनी सावरी सूरत,
श्याम सलोनी सावरी सूरत।
इनके नैना इनके नैना चंचल बड़े चंचल,
चंचल बड़े चंचल,
चंचल नयन
विशाल, भज मन श्री राधे। चंचल नयन विशाल, भज मन श्री राधे।
श्री
राधे गोपाल, भज मन श्री राधे।
ओ श्री राधे श्याम राधे,
श्री राधे श्याम राधे।
ओ श्री राधे श्याम राधे,
श्री राधे श्याम राधे।
ओ राधे श्री राधे
गोपाल भज मन श्री राधे, श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे।
ओ मन श्री राधे भज मन श्री बोलो श्री ओ बोलो श्री बोलो श्री राधे।
राधे, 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 राधे।
बोले भागवत महापुराण की श्री सदगुरुदेव भगवान श्री सुखदेव जी महाराज श्री प्रियाकांत सरकार की जय, जगत गुरु श्री श्री जी महाराज की, निम्बार्क भगवान की, धर्म की अधर्म का प्राणियों में विश्व का गौ हत्या गौ माता की विश्व में विश्व में विश्व में ओ शांति शांति शांति।
की जय, की जय, की जय, जय, जय हो, नाश हो, सद्भावना हो, कल्याण हो, बंद हो, सेवा हो, शांति हो, शांति हो, शांति हो। शांति
एक बार सभी प्यार से बोलेंगे और जोर से बोलेंगे। कथा प्रारंभ करूं उससे पहले कुछ अच्छी चीज आपको बता दूं, क्योंकि हम बैठे हैं वृंदावन में, और वृंदावन ये सर्वेश्वर भगवान की लीला स्थली है जहां नित्य मेरे गोविंद लीला करते हैं। सूरदास जी महाराज ने बड़े गजब का एक पद लिखा है, ध्यान से सुनना, बड़े गजब का पद है। अचंभो उन लोगन को आवे, ये शांति होनी चाहिए कथा सुनने के लिए, फिर अपने आप प्रकट होती है कथा। अनेक अनेक भाव, जो कई बगलामुखी होते हैं ना, कभी यहां बात कर, कभी वहां बात कर, कभी ये कर, मोबाइल सुन, वो बहुत डिस्टर्ब करते हैं। पर आप सबका आदर है, बड़ी शांति से। यहाँ करने तो कुछ नहीं आए ना, कथा ही सुनने आए हो, कोई काम नहीं है ना, एकदम शांत। सूरदास महाराज के इस पद से मैं भागवत प्रारंभ कर रहा हूं, आप बड़े ध्यान से सुने।
अचंभो इन लोगन को आवे, छाड़ श्याम नाम अमृत फल माया विष फल पावे। अभिप्राय, उन लोगों का अचंबा है, वैसे ब्रजभाषा में इसका अर्थ भी है, मोकू उन लोगों को देख के बड़ो भारी ही अचंभो होए जो लोग श्याम सुंदर के प्यारे नाम रूपी अमृत को त्याग के माया रूपी विष को पान करे हैं, उन लोगों को देख के मोकू बड़ो ही भारी अचंभो होए। निंदत मूड मलय चंदन को राख अंग लपटावे, मान सरोवर छाड़े हंस तट काग सरोवर नहावे। निंदत मूढ़, मलियागिर चंदन को छोड़ के वो निंदनीय कैसे लोग होंगे जो मलियागिर चंदन को छोड़ के अपने अंग पे राख लगा रहे हैं, अपने अंग पे राख लगा रहे हैं और वो मान सरोवर को स्नान नहीं कर रहे हैं, हंसन के सानिध्य में नहीं रह रहे हैं, वो काग सरोवर को कौवान को संग कर रहे हैं। ऐसे लोगों को देख के मोए बड़ो ही अचरज होए। चौरासी लाख जौन स्वांग धरे, भ्रम भ्रम जामे हसावे, मृग तृष्णा आचार जगत जल तासंग मन ललचावे। एक बार नहीं अनेक बार जन्म ले तो रहे, दुख पाम तो रहे, पर अपनों ही कल्याण करवे के लिए स्वयं प्रयासरत नहीं है, बल्कि भटक तो ही रहे। भगवान के नाम रूपी अमृत को त्याग के माया रूपी विष को ही पान करे है। जो भगवान के सच्चे भक्त होए हैं उनकी स्थिति दूसरी है, जो माया के भक्त होए उनकी स्थिति दूसरी है। हम यहाँ भगवान के भक्त बने आए हैं, लेकिन माया को अंग लपटाए के लाए हैं। बने तो जोगी हैं, लेकिन माया को पूरा श्रृंगार करके आए हैं। ध्यानपूर्वक सुने, बड़े ही अचरज की बात है। क्या आप जानबूझ के सर्प को गले लगाओगे? प्रेत आत्मा को क्या जानबूझ के आप अपने अंग लगाओगे, उससे गले लगोगे? जवाब दीजिए, क्यों नहीं? ये जो माया माया है ना, ये भूत प्रेत तो खतरनाक है। भूत प्रेत तो कहो बागी के पास चले जाओ, कोई जाने हो मंत्र तंत्र उतार देगो, लेकिन यह माया को भूत उतारवे को काऊ पे यंत्र नहीं है, काऊ पे कोई तंत्र नहीं है। जब तक खुद स्वतंत्र हैवे की इच्छा नहीं होए तब तक गुरुजी को भी मंत्र काम नहीं आवे।
हाँ हाँ, सच बता रहे हैं हम। ये जो माया को भूत हमारे ऊपर चढ़े हैं, जानबूझ के यहाँ में हम फंसे हैं, अनजाने में नहीं, जानबूझ के फंसे, जानबूझ के। और तकलीफ यह है कि ये जानवे के बावजूद भी ये माया को अंग संग हमसे छूटे नहीं। कैसे छूटेगो? बोले ये तभी छूट सके है जब हम अपने मन को स्वयं तैयार करें। आप लोग तैयार है कि आए हो, कथा सुननी है, ये तैयारी है। लेकिन ये तैयारी कब तक? तब तक पूरी नहीं है जब तक कथा आपके जीवन में वापस पुनरावृत्ति या आपके जीवन में ये पूरी तरह से, एक तो होता है सुनना, एक होता है धारण करना। इसको धारण जब तक नहीं करोगे तब तक आप अधूरी कथा सुन रहे हैं, मन तैयार नहीं है। आप जब वृंदावन में आ गए हो, अब कोई काम यहां से बैठ के आप कर नहीं सकते। टेलीफोन पे भी अगर आपको कोई काम करना है तो कहो कि कथा के बाद या उससे पहले हमको फोन करो। कथा के बीच में हम, क्योंकि सब कुछ छोड़ के उसके लिए आए हैं, सबको पता है हम कहां गए हैं। ये पावन भूमि वृंदावन, जिस वृंदावन में सर्वेश्वर श्यामा श्याम नित्य विहार करते, आज भी, कल नहीं, आज भी। और ये अपना अनुभव बता रहा हूं मैं आपको, ऐसे नहीं कि मैं सिर्फ किताब में लिखा है तो बोल रहा हूं, नहीं, अनुभव है। राधा तत्व क्या है? Who is Radha? Radha कौन है? हम सब बोलते हैं राधा राधा, मेरे से क्वेश्चन भी करते हैं राधा राधा आप क्यों बुलवाते हो? अब भाई देखो, जिसने वृंदावन की यात्रा नहीं की वो नहीं समझ पाएगा राधा राधा क्यों बोलते हैं। जिसने वृंदावन की यात्रा की है उसे समझाने के लिए टाइम हमें अपना खराब करना भी नहीं पड़ेगा। पर क्योंकि राधा रानी के विषय में समझना है, पहले एक बात बताओ, राधा रानी के विषय में सुनना चाहते हो कि भागवत शुरू करूं? अभी शुरू कर दूंगा, सच्चिदानंद रूप आए तो शुरू हो गया। बताओ क्या सुनना पसंद करोगे? राधा रानी के विषय में सुनना चाहोगे? अगर आप चाहते हो कि आप राधा रानी के विषय में जानो तो सबसे पहले आप अपने विषय में जानने की कोशिश करें। जैसे मैंने कहा कि who is Radha, तो पहला क्वेश्चन आप अपने आप से करिए, मैं आपसे कर रहा हूं, who are you?
आप कहोगे हम शरीर हैं, तो शरीर तो पहले था नहीं। आप कहोगे हम आत्मा हैं, तो भाई आत्मा हो तो तुम्हारा कोई बेसिक परिचय दो, कैसी आत्मा, पांच किलो की है, ब्लैक है, व्हाइट है, पिंक है, हाइट क्या है, कोई कुछ आइटम बताओ हमको, कोई कोई बात बताओ कि आत्मा हमारी ऐसी है। शरीर तो नश्वर है। ये कहते हो ये हाथ मेरा है, मेरा है मतलब मुझसे अलग है। जैसे आप कहते हो ये पर्स मेरा है, पर आप पर्स तो नहीं हो ना। आप कहते हो ये पर्स मेरा है, पर आप पर्स नहीं हो। आप कहते हो ये कार मेरी है, पर आप कार नहीं हो। आप कहते हो ये हाउस मेरा है, पर आप हाउस नहीं हो। मेरा है मतलब अधिकार मेरा है, पर मैं नहीं हूं वो, मैं वो नहीं हूं। तो फिर मैं कौन हूं? आत्मा। आत्मा अगर आपसे कुछ पूछा जाए तो सही मायने में संसारिक इसका ब्यौरा आप नहीं बता सकते। जब भी इसका एड्रेस आप देने जाएंगे आत्मा का, जब भी कोई एड्रेस देंगे आप, परिचय देंगे, तो आपको धर्म के अनुसार ही उसका एड्रेस आपको देना पड़ेगा। आत्मा नैनम छिंदंती शस्त्राणि नैनम दहति पावकः। आत्मा बहुत छोटा सा अणु है, लेकिन वही सब कुछ है। यही बोले जब वो आत्मा है तो ये जो हाथ पांव, ये नाक कान आंख, ये क्या है? बोले ये जितनी भी है ना, हाथ पांव मुंह, ये ये सब आत्मा की दासी है। इंद्रियां जो हैं वो आत्मा की दासी हैं। दासी क्या करती हैं, दास क्या करते हैं? बोले दास अपने स्वामी को प्रसन्न करने की कोशिश करते रहते हैं। आप करते हो कि नहीं करते हो ना? आज ये खाने को मन कर रहा है, कुछ खा लो, अरे रसना कुछ खा लो, जैसे रसना को स्वाद मिले, ये खा लो, स्पेशल ये खाना है, कहा तो आप खाने लग गए। कोशिश किसकी? बोले आत्मा को प्रसन्न करने की। चलो फलानी जगह चलते हैं, वो जगह घूमने की बहुत ही है, ऐसा मन कर रहा है, उससे आत्मा प्रसन्न होगी। मन ने कहा तो हम घूमने चले गए। हाँ या ना? हाँ या ना? आज ये गाना सुन लें, मन कर रहा है। कईयों का मन कथा सुनने का कर रहा है, तरस रहे थे, तीन बजे से क्यों नहीं है, चार बजे से क्यों है, कितना लेट कर दिया है। महाराज का भी कोई जवाब क्या कहें, अब महाराज गुरु जी हैं, नहीं तो बता तो देते। ये कोई मतलब है? हर बार तीन बजे से करते थे, अब चार बजे से शुरू कर दिया। मनमानी चल रही है गुरुजनों की, और क्या है ना। पर I swear ये मेरी मनमानी नहीं है, ये मेरे ऊपर किसी और का हंटर चल रहा है। तो वो कभी कभी हमें वो हंटर भी स्वीकार करना पड़ता है। अब वो मत पूछना किसका, <laughs> वो हम बता नहीं सकते, पर हमारे ऊपर भी कोई तो है। तो कान ने कहा कि हमें कथा सुनना है, चलो आप आ गए, किस लिए? बोले आत्मा को खुश करेंगे। कहने का अभिप्राय आपकी प्रत्येक इंद्रिय आपकी आत्मा को प्रसन्न करने में लगी है, हाँ या ना? कई लोग गलत सर्वेंट हैं। आप कौन हैं? बोले सर्वेंट ऑफ your soul. आप अपनी आत्मा के सर्वेंट हैं, सेवक हैं आप। पूरे जिंदगी भर आप वही करते हैं, वही कोशिश करते हैं जिससे आपका स्वामी आत्मा प्रसन्न हो। लेकिन कई गलत टाइप के सर्वेंट हैं कि अपने मालिक को वो समझ नहीं पाते हैं और वो गलत तरीके की चीजें उनको सर्व करते हैं। जैसे आपने कहा हमें मंदिर जाना है, वो कहते नहीं हमें मूवी थिएटर जाना है। आपने कहा हम भगवान का चरणामृत पान करेंगे, वो ना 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 पागल हो गए हो क्या, हम तो मदिरा पान करें। वो गलत चीज सर्व कर रहे हैं वहां। जो कोई भी अपनी आत्मा को गलत चीज से प्रसन्न करना चाहता है वो राइट सर्वेंट नहीं है, वो अच्छा सेवक नहीं है, वो गुड सर्वेंट नहीं है, वो रॉन्ग सर्वेंट है, वो गलत है, बैड सर्वेंट है वो। जो अब देखो, हम अपनी आत्मा को प्रसन्न करना चाहते हैं, बोले रसना को प्रसन्न करना, खिलाना है, तो क्या बोले किसी की मरा हुआ वस्तु खाएंगे, जो ऑलरेडी मर गया वो हम खाएंगे। तो ये गलत चीज सर्व हो रही है कि नहीं? मैं अभी आपके सामने <coughs> जो लोग ऐसा करते हैं, खाते हैं, उनके सामने मैं किसी को मार के उनको कहूं अब ये खाओ, बिना पकाए, नमक मिर्च डाले खाओ, खा पाएंगे? अरे राम राम राम। लेकिन वही तो आप नमक मिर्च डाल के रोज खाते हो। तो वो सर्वेंट गलत है जो अपने स्वामी को गलत चीज सर्व कर रहा है। आप लोगों की सेवा से मैं प्रसन्न हो सकता हूं, आपकी आत्मा प्रसन्न हो सकती है, आपका परमात्मा प्रसन्न हो सकता है। बोले कैसे? बोले आप गलत चीज सर्व नहीं कर रहे हो, आप वृंदावन धाम में कथा सुनने के लिए पधारे हो, इसका मतलब है आप राइट विषय में जाकर एक अच्छी चीज उनको सर्व कर रहे हो। क्या बोलना पड़ेगा? ऐसे तो बहुत धीरे बोल दिया आपने। जय, जिससे वहां पता लगे कि दीवाने पहुंच गए हैं शांति सेवा धाम में। बस control yourself, out of control नहीं। तो मेरे भाई बहन, जैसे मेरी इंद्रियां, ध्यान से सुनना, राधा तत्व को समझने की कोशिश कर रहे हो। मैंने पहला ही क्वेश्चन है, who is Radha. Bhagavat प्रारंभ करूंगा, लेकिन पहले क्योंकि जिनकी भूमि में आए हैं, यहां किंगडम नहीं है, यहां राजा का राज्य नहीं है, यहां रानी का राज्य है। अगर श्याम सुंदर को भी वृंदावन में प्रवेश करना है तो पहले आज्ञा लेनी पड़ेगी सर्वेश्वरी श्री राधा रानी की कि can I come.
May I come? हाँ हाँ, अगर मर्जी हुई तो स्वामिनी जी कह देंगी okay it's okay please come, और नहीं हुई तो बोले stand up there, don't come here, वहीं खड़े रहो, क्योंकि रानी है भाई, उनका राज्य है। किसे अलाउ करूं किसे अलाउ नहीं करूं, it's her decision, है ना। तो क्या बोलना पड़ेगा? इसका मतलब तुम्हें तो परमिशन मिल गई, किस किस को मिल गई जो यहां बैठे? अच्छा एक बात बताओ, परमिशन मिल गई या दिलवा दी गई? एक तो होता है साहब अपना ही लिंक इतना स्ट्रांग है कि हमने परमिशन ले ली, हमें देख के कौन मना कर सकता था। एक होता है ना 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 ना, अपनी कोई औकात नहीं, जिसके माध्यम से हम गए उनने परमिशन दिलवा दी, तो परमिशन मिली कि दिलवा दी गई? और वो मुझे पूछना नहीं किसने दिलवाई है। जब बड़े लोगों से पहचान बन जाए ना तो किसी को बताना नहीं चाहिए, छुपा के रखना चाहिए, क्योंकि बड़े आदमी को एक ही डर रहता है, इसके साथ मेरा नाम जुड़ गया तो लोग क्या कहेंगे, इतना बड़ा आदमी ऐसे लोगों के साथ रहता है, कहीं अपनी बदनामी के चक्कर में तुम्हें छोड़ ना दे। इसलिए अपनी रिश्तेदारी वार्तालाप छिपा लेना चाहिए। अगर मेरा ही, इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं भगवान का अनुभव अगर आपको हो रहा है तो किसी के साथ शेयर मत कीजिए। क्यों करना है? मेरे मन की बात मेरे पिया की, मैं जानूं या वो जाने, बस शुरू मत हो। तो मेरे और मेरे प्रियतम की बात मैं जानूं या वो जाने, मुझे किसी और के साथ डिस्कस नहीं करना है। तो अगर आप किसी ऐसे महानुभाव को जानते हैं जिन्होंने आपकी जैक लगाकर आपको वृंदावन में परमिशन दिलवा दी है रहने की, तो उनका शुक्रिया अदा एवरी डे सुबह शाम करना। जहां सर्वेश्वर से कृष्ण भी सर्वेश्वरी की आज्ञा लेकर श्रीधाम वृंदावन में वास करते हो, वहां हम जैसों की क्या चलाई, हमारी क्या वैल्यू है। तो हमारी इंद्रियां सर्वेंट हैं किसकी? जोर से बोलो, आत्मा की। ठीक। अब आत्मा कौन है? बोले जैसे हमारी इंद्रियां सर्वेंट है हमारी आत्मा की, वैसे ही हमारी आत्मा सर्वेंट है सर्वेश्वर श्री कृष्ण की।
हमारी जो आत्मा है वो सेवक है श्री कृष्ण की। सभी आत्माएं जो संसार में हैं, इसलिए उनको कहते हैं जगतपति। Who is Krishna? Krishna कौन है? कृष्ण कौन है? गोविंद कौन है? बोले वो जगतपति है। हम सब सेवक हैं, वो हमारे स्वामी हैं, वो जगतपति हैं हमारे। तो सभी आत्माओं का जो स्वामी है, जो पति है, वो श्री कृष्ण है। अब साहब क्या यही सर्वे सर्वा है? इनके ऊपर कोई नहीं है? बोले ऐसा नहीं है। अगर यही सर्वे सर्वा होते तो वृंदावन में आज्ञा लेके थोड़ी घुसते। बताइए भाई, सर्वे सर्वा जो व्यक्ति तो होंगे उन्हें किसी से परमिशन लेने की क्या जरूरत है? उनके लिए तो सब ओपन है। इसका मतलब है ये सर्वे सर्वा, इनके भी ऊपर कोई, हाँ जी कि ना जी? बोले सब इनके ऊपर कौन है? सभी आत्माओं के तो ये स्वामी है। बोले सभी आत्माओं के ये स्वामी हैं, पर कृष्ण की स्वामिनी सर्वेश्वरी श्री राधा है। कृष्ण की, जैसे हम, हमारी इंद्रियां हमारी आत्मा की दास हैं, हमारी आत्मा कृष्ण की दास है, वैसे ही कृष्ण श्री राधा रानी के दास हैं। ये समझ लो सही शब्दों में। बोले महाराज ऐसे कैसे कह रहे हो? बोले नहीं यकीन होता, यकीन नहीं होता। वृंदावन की गली गली में चले जाओ, कोई कृष्ण राधे नहीं कहता। यहां जैसे कृष्ण बोलने वाले कम मिलेंगे आपको। कई बार होता है ना कि चलो जी ये तो क्या है, राम सीता सीताराम भी कहते हैं, है? तो इसमें तो कोई बड़ी बात, लक्ष्मी नारायण भी कहते हैं, तो इसमें क्या बड़ी बात है? बोले सुनो एक और बात बताते हैं, कहीं भी अकेले सीता सीता कहते हैं, कहीं भी अकेले लक्ष्मी लक्ष्मी कहते हैं, जवाब दो। कहीं भी त्रिलोकी में कहते हैं कहीं? मैंने तो सुना नहीं, ये मेरा अनुभव गलत भी हो सकता है, लेकिन राधे राधे कहते हैं कि नहीं? कहते कि नहीं? वृंदावन की कुंज गलियों में कहीं भी चले जाओ, एक ही शब्द सुनाई पड़ेगा। यहां रिक्शा वाला भी घंटी नहीं बजाता। रिक्शे वाले थे आप लोग पिछले जन्म में, जिनके मुंह से राधे राधे न निकले उनसे ज्यादा भाग्यशाली तो वो रिक्शा वाला है जिसके मुंह से राधे राधे निकलता है। वृंदावन का वास है, वृंदावन का वास है, भगवत भक्तों की प्रसादी पान करना है।
और ब्रज में आए हुए हरि भक्तों को मेहनत करके हरित के द्वार तक पहुंचा देना है, ये कम भाग्य की बात है क्या? ये कम भाग्य की बात है। तो रिक्शे वाले से मोल भाव मत किया करो, वो पांच मांगे तो दस दिया करो, वो दस मांगे तो पंद्रह दिया करो, पंद्रह मांगे चल भाई बीस ले लेना। ये मत सोचना कि रिक्शे वाले को इतना दे दिया, ये सोचना कि जो प्रभु की नगरी में भक्तों की सेवा करता है उसको हमने एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा नहीं, सेवा करो। भाव ये रखोगे तो सब सेवा बन जाएगी, रिक्शा में बैठना भी भक्ति हो जाएगा, भाव अच्छा है तो। तो जो निधिवन में सेवा कुंज में आप जाओ, सेवा कुंज में ठाकुर जी के दर्शन कैसे होते हैं? चापत चरण करत नित सेवा, करत नित सेवा, चापत चरण करत नित सेवा, करत
चरण करत नित सेवा, करत नित सेवा, बिन दर
बिन सेवा नहीं होत कलेवा, नहीं होत कलेवा।
नहीं होत कले।
राधा का सेवक गिरधारी, तेरो पुजारी है गिरधारी, श्री राधे बरसाने वारी, तेरो पुजारी है गिरधारी। कौन है? कौन है पुजारी? कौन? गिरधारी। किनका? बोले सर्वेश्वरी श्री राधा का। Who is Radha? अगर ये जानना चाहते हो तो एक बात ढंग से समझ लो कि पूरी दुनिया की आत्मा कृष्ण की पुजारन है और कृष्ण जो है वो राधा रानी का पुजारी है, राधा रानी का पुजारी। इसलिए हमने आपको सेकंड स्टेप पे नहीं जोड़ा है, हमने आपको कृष्ण जो है सेकंड स्टेप है और वो राधा रानी फर्स्ट। तो हमने सेकंड से जोड़ने की कोशिश नहीं की आपको, हमने तो डायरेक्ट। एक और बात, एक और बात सुन लो, अगर हम आपको इनडायरेक्ट सेकंड से जोड़ते ना तो इनके नखरे बढ़ जाते, कसम से, I swear, बहुत नखरे करते हैं। फिर लगे रहो, नहीं आएंगे, बोले क्या है तू ही है क्या अकेला, लाखों लोगों की भीड़ है हमारे साथ। और जब इनको छोड़ के, वो कथा आती है ना, आपको सुनाया है मैंने, और वृंदावन में बैठ के तो वो और भी अच्छा लगता है सुनाना।
नंदगांव में बैठे बैठे कृष्ण कृष्ण करता रहा वो मोर है। रोज नंदगांव में बैठ के बाबा के द्वार पर रोज सुबह से शाम तक मुझे दे दर्शन, मुझे दे दर्शन, मुझे दे,
दर्शन,
मुझे दे, मुझे दे।
दर्शन,
सुबह से शाम हो जाए, शाम से रात हो जाए, रात से सुबह हो जाए, द्वार पे बैठे बैठे साल गुजर गई उस मोर को, पर सरकार का दिल नहीं पिघला। टेढ़ों में तो वैसे भी एक दो गुण ज्यादा होते हैं, जो व्यक्ति टेढ़े हो ना, जो यहां आए मैं उनसे नहीं कह रहा हूं, जो थोड़े बहुत टेढ़े हों, चाहे वो बोल, इनमें स्पेशल कुछ गुण होते हैं, कुछ न कुछ स्पेशल होते ही है वो। तो ठाकुर तो नेका टेढ़ हो तो काम चले ही, तो बहुत टेढ़ हो तो इनके तो गुण भी विशेष ही होंगे, गजब के गुण हैं साहब। नहीं सुना, एक साल हो गए, एक कोयल आई, बड़ी खुश, बड़ी आनंद, उसके चेहरे पे जो चमक थी वो गजब की थी। <coughs> मोर ने पूछा बड़ी खुश दिख रही हो? अरे बोले क्या बताएं, बरसाने से आ रहे हैं तो खुशी तो होंगे। बोले कैसे? बोले राधा रानी की बड़ी कृपा है, दो तीन दिन पहले गई थी, राधे राधे किया और बड़ी दया करके उन्होंने अपनी कृपा हम पर कर दी। दो तीन दो तीन दिन में ही। बोले हाँ। बोले ये तो सुने ही ना, एक साल हो गई, ये तो सुनता नहीं। बोले एक साल और बैठे रहो, सुनेगा भी नहीं। अरे ऐसे यहां के रोने से क्या फायदा जो सुने ना, चलो मैं तुम्हें लेके चलती हूं ऐसी जगह जहां सुनाई नहीं पड़ता, दुख दर्द भी बांटे जाते हैं, एक कुछ क्षण में ही बांट लिया जाता है, दुख दूर कर दिया जाता है, ऐसी जगह मैं तुम्हें लेके चलती हूं। कहां? बोले बरसाने चलो। अब मोर चल दिए बरसाने, कोयल के संग में सर्वेश्वरी राधा रानी के भवन में पहुंचे। और वहां जब राधा रानी के भवन में पहुंचे तब साहब ये साल भर कृष्ण की पूजा जिसने की हो, है साल भर कृष्ण की पूजा, एकदम से तो राधे राधे नहीं बोले। राधा रानी के दरबार में भी जाके एक ही आवाज लगा रहे हैं, मुझे दे दर्शन गिरधारी रे, ओ तेरी सावरी सूरतिया पे।
सावरी सुरतिया वारी रे।
जैसे ही सुना सर्वेश्वरी दौड़ी चली आई। कौन आया है मेरे प्रियतम का नाम सुनाने वाला? कौन आया है जो कृष्ण कृष्ण गा रहा? एक बार सिर्फ नाम पुकारा, दौड़ पड़ी और सर्वेश्वरी राधा रानी का जब दर्शन किया तो आनंदित हो उठे। इसलिए आपको दया की भंडार कहते हैं, इसलिए आपको करुणा का सागर कहते हैं। वहां एक साल तक चिल्लाते रहे, आवाज हमारी लगती रही, सुनाई नहीं पड़े, यहां एक दिन में सुन लिया। राधा रानी ने उस मोर को बहुत प्रेम किया, स्नेह किया, बहुत स्नेह किया। अब तो सरकार पार्टी बदल ली मोर ने, बोले चलो अब सोचा चलो नंदगाम चल के थोड़ा सा अपना सामान तो इकट्ठा कर लाए, घर वालों को तो बताया है कि हमने स्टेशन बदल लिया है, अब हमारा यहां घर नहीं रहेगा, हमारा दूसरी जगह घर रहेगा। ये सोचकर मोर गए नंदगांव में, अपने पड़ोसियों से मिल रहे थे। अब तक तो कर रहे थे दे दर्शन गिरधारी रे, और अब क्या गा रहे हैं? वो मीठे रस सो भर्यो री महारानी लागे, माने खारो खारो जमुना जीरो।
लागे जी पानी लागे।
वहां गा रहे थे राधे राधे, यहां पार्टी चेंज। अब जब वहां कृपा मिल गई और जैसे ही राधे राधे बुलाया, आहा हा, सरकार के दरवाजे खुल गए, पर्दे हट गए, और पर्दे हट गए, पीछे पीछे डोले, अरे और गा और गा। बोले तुम कौन? मोर पूछ रहा है तुम कौन? Who are you? मैं आपको नहीं जानता। अरे भैया तू मत जान, कोई बात नहीं, पर तू ये गा, राधे राधे गा, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। बोले तुम्हें क्यों अच्छा लग रहा है? बोले इसी नाम का तो पुजारी हूं, यही तो मेरी आह्लादनी शक्ति है, यही तो मेरी स्वामिनी है, इसी के लिए तो मैं इस पृथ्वी पे आया हूं कि इनका नाम मेरे श्रवणों में पड़े, इनका नाम मेरे हृदय में पहुंचकर मुझे आनंदित करे। आप हो कौन? मुझे नहीं पहचाना। कृष्ण। अरे वाह, बड़े अच्छे हो। जब तक हम वहां रहे आपके यहां एक साल तक मुझे दे दर्शन गिरधारी किया, एक भी दिन गिरधारी का दर्शन नहीं हुआ। और आज जब राधे राधे गाने लगे, बोले पागल, जहां राधा की कृपा हो जाए फिर वहां मैं कहां पीछे रह सकता हूं। राधा रानी की कृपा मिल गई तुझे।
तो उस परम सत्ता सर्वेश्वरी श्री राधा रानी, वैसे तो अब कृष्ण राधा रानी की पूजा करते हैं, सेवा करते हैं, हम और आप पूरी दुनिया कृष्ण का स्मरण करती है, कृष्ण का जाप करती है, लेकिन कृष्ण सर्वेश्वर श्री राधा का स्मरण करते हैं। ऐसी वृंदावन भूमि जहां वृंदावन से परे कुछ नहीं है, जहां कृष्ण से परे सिर्फ राधा रानी को ही हम लोग मानते हैं। ब्रजवासी लोग अधिकांश राधे राधे ही बोलते हैं, और जो ठूंठ ब्रजवासी है ना, ठेठ जो बाहर से आए हैं वो सबको प्रणाम है। लेकिन जो अब आप भी तो ब्रजवासी हो गए, कहते हैं तीन दिन ब्रज में वास कर लो, ब्रजवासी हो जाते हो। तीन दिन ब्रज में वास करो रात्रि लगातार, तो आप ब्रजवासी हो जाते हो। तो आपको तो कई बार एक एक हफ्ते का वास मिल गया है, हो तो ब्रजवासी आप ही, लेकिन हमारी तरह स्टाम्प थोड़ी लगा है आप पे, हम पे तो स्टाम्प लगी हुई है ना। डेट ऑफ प्लेस बोले वो हवा चीर घाट, डिस्ट्रिक्ट मथुरा, तहसील माट और ग्राम पंचायत क्या है वो, ओ हवा चीर घाट, हाँ खादर में एकदम जमुना जी के तट पे। हमारे गांव के बाद कोई गांव नहीं, एक ही काम जमुना जी। अब तो खैर सूखी है, अब तो जमुना जी का काम दूसरा। ऐसे ठूंठ गांव में मां जहां जन्म भयो हमारो, तो ब्रजवासी। और वो ब्रजवासी हम लोग कृष्ण, मेरे मुंह से तो कभी जय श्री कृष्ण निकला नहीं। हाँ कोई सामने वाला कर दे तो ठीक है, कभी कभी बोल दे जय श्री कृष्ण, पर हमारे मुंह से नहीं, हमारे मुंह से एक ही शब्द निकलता है। और ऐसा नहीं है कि कोई षड्यंत्र है कृष्ण के अगेंस्ट, षड्यंत्र नहीं है, क्योंकि राधा कृष्ण कोई दो तो है नहीं, एक ही है, एक स्वरूप सदा दो ही नाम। लेकिन राधा रानी का स्मरण भी श्री कृष्ण करते हैं, इसलिए आपको डायरेक्ट राधा रानी से जोड़ा है। और जब जुड़ गए हो तो मन से भक्ति करो। Who is the Radha? Radha is soul of Lord Krishna. Radhe Radhe बोलना पड़ेगा। इंग्लिश समझ में आ गई कि नहीं? श्री राधा कृष्ण का हृदय है, आत्मा है, और श्री कृष्ण राधा रानी के सेवक हैं। और इसका प्रमाण हमारे ब्रज की लीलाओं में मिलता है। तो ऐसे लीला स्थली में, और राधा रानी के लिए कहा जाए तो क्या है, बोले अनिर्वाचनीयम राधा स्वरूपम। राधा अनिर्वाचनीय मतलब एक भी शब्द ऐसा नहीं है जिनकी तुलना करके हम राधा रानी का परिचय आपको करा सके।
कहते ना जो स्पीचलेस, जहां शब्द काम न करे, वो सर्वेश्वरी श्री राधा। उनकी कृपा पात्र ही हैं हम और आप सभी जो यहां पर बैठकर भागवत प्रथम दिवस से श्रवण कर रहे हैं। ये राधा रानी की कृपा के बगैर संभव नहीं है। राधा रानी ने कृपा की है, उसका मूर्त मानिए फल है। तो बड़ी कृपा है सर्वेश्वर श्री राधा रानी की। तो वृंदावन से धाम को सवई नवा में मात, जहां आए गोपी बन्यो बाबा भोले, वृंदावन धाम को नमन करते हैं हम और आप सभी। प्रियाकांत जू के चरणों में कोटि कोटि नमन आप सभी करें और सर्वेश्वरी श्री राधा को प्रणाम करके, प्रियाकांत जू को प्रणाम करके। प्रियाकांत जू का चमत्कार कौन कौन अनुभव कर चुका है? कर चुके हो? मिल रहा है कुछ? कुछ मिल रहा है कि बहुत कुछ मिल रहा है? जब से आए हैं आनंद कर रहे हैं। उन्हीं दिव्य सरकार के चरणों में कोटि कोटि नमन। और फाग महोत्सव को प्रारंभ करते हैं, होली महोत्सव को प्रारंभ करते हैं। आज भागवत का प्रथम दिवस है। उन सभी भक्त वृंदों का स्वागत सत्कार जो बाहर देश विदेश से आए हैं, जो भी बाहर से आए हैं, कुछ मर्यादाओं का पालन करें। मर्यादा क्या है? व्यवहार ऐसा करें जैसे आप अपने घर में किसी अतिथि को देखना चाहते हैं। श्री कृष्ण के इस पूरे वृंदावन में, सिर्फ शांति सेवा धाम की बात नहीं कर रहा हूं मैं, पूरे वृंदावन में व्यवहार ऐसा रखें जैसे आप अपने घर में कोई अतिथि चाहते हैं। यहां वृंदावन में आकर गंद नहीं फैलाना चाहिए। लस्सी पी कुल्हड़ फेंक दिया, कुछ भी खाया पत्तल फेंक दिया, दोना फेंक दिया। इस तरीके की अपवित्रता से आप भगवान की भक्ति नहीं पा सकते। या तो आपको यह लगता नहीं कि यह भगवान का घर है, अगर यह लगता है तो फिर आपको अपने आप को सुनिश्चित करना होगा कि मैं भगवान के घर को गंदा नहीं कर सकता, मुझे वृंदावन मेरे द्वारा तो गंदा नहीं चाहिए। और गंदा सिर्फ पत्थर फेंकने से नहीं, अपने कर्म दूषित करने से भी गंदा हो सकता है। पॉइंट नोट करें। ये तभी गंदा नहीं होगा जब आप पत्तल दोना फेंकेंगे या कुछ कचरा फेंकेंगे, ये तब भी गंदा होगा जब आप अब्यूज गंदी बात बोलेंगे, उससे वातावरण गंदा होगा। ये वातावरण शुद्ध होना चाहिए सिर्फ राधा नाम से। जब भी तुम्हारा मुंह खुले तो भगवत नाम उच्चारण हो।
गलत शब्द तुम्हारे मुंह से नहीं निकलना चाहिए, गलत कर्म आपके द्वारा नहीं होने चाहिए, क्रोध की दृष्टि आपकी किसी के ऊपर नहीं पड़नी चाहिए। ये ये व्यवहार है, तीर्थ में जाने का व्यवहार है my dear. हम लोग तीर्थ में जाते हैं उसका पूरा फल नहीं मिलता क्योंकि हमें तीर्थ में जाना ही नहीं आता। वहां भी जाकर हम पंडा पुजारियों से गुस्सा हो जाते हैं, वहां भी जाके किसी दुकान वाले से गुस्सा हो जाते हैं, वहां भी जाकर हम किसी को अपशब्द बोल देते हैं, अपने साथ में ले जिनको लेके गए कभी कभी उनको ही उल्टा सीधा बोल देते हैं। ये तीर्थ यात्रा नहीं है, ये तो सिर्फ दिखावे की यात्रा है आपकी। आप वृंदावन में जाएं या किसी भी तीर्थ में जाएं, मनसा वाचा कर्मणा आप शुद्ध होने चाहिए, आप पवित्र होने चाहिए। ये बात मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आप इसके बाद भी तो तीर्थों में जाओगे ही। अगर मैं नहीं बताऊंगा तो शायद मैं अपने जो मैं सोचता हूं कैसा होना चाहिए उसे न्याय नहीं कर पाऊंगा। बता रहा हूं, अच्छे लोग मानेंगे और बुरे लोग भी मानने की कोशिश कर लें। ठाकुर के धाम को गंदा न करें वाणी के द्वारा, कर्म के द्वारा, विचारों के द्वारा। विचार भी अपवित्र नहीं होने चाहिए। हम लोग कई बार आप लोगों को कहते हैं और उसके बाद भी कोई जब शिकायत मिलती है तो बहुत कष्ट होता है। अभी मैं ऊना में था, हमारा एक संत जी के यहाँ पर मैं कथा कर रहा था, आप लोगों ने यूट्यूब पे सुनी होगी। वो महाराज जी बार बार एक ही बात कहते थे, गुस्सा मत करो। अपने शिष्यों से बार बार कहते थे किसी से क्रोध मत करो। इसका मतलब वहां के लोग क्रोध कभी तो कभी तो करते होंगे, इसका मतलब है कि वहां कुछ न तो बार बार संतों को ये बात क्यों बोलनी पड़ती है? गुस्सा मत करो, अपशब्द मत बोलो, सबसे मीठा। यही तो सत्संग देता है तुमको। अगर सत्संग सुन के भी तुम वाणी को नहीं संभाल सकते, इसका मतलब है तुम अपना टाइम खराब कर रहे हो। भागवत सुनकर भी तुम्हारे चरित्र का निर्माण नहीं हो रहा है, इसका मतलब है कि तुम अपना टाइम खराब कर रहे हो। और हमें टाइम खराब नहीं करना है, हमें टाइम सुधारना है, अच्छा बनाना है, मजबूत बनाना है। ये कब बनेगा? जब हम कथा को सिर्फ सुनेंगे ही नहीं, कथा को जीना शुरू कर देंगे। जब जीना शुरू कर देंगे तब कथा का रंग मेरे जीवन में आपको दिखेगा। हाँ जी कि ना जी? तो आज के बाद जो जो मेन पॉइंट है उन पे नोट करें। अपशब्द ना बोलें, कचरा तीर्थ में कहीं नहीं डालें। अगर कचरा डालना ही है तो पर्स में रख लें, सुटेबल जगह जहां मिले वहां छोड़ दें। उससे पहले कोई कचरा वृंदावन में तो किसी तीर्थ में नहीं डालें, कृपा करके।